Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। Aaj ke is video mein मैं आप लोगों के साथ में ब्लाउज़ के बैक पार्ट की full cutting and stitching share कर रही हूँ। ये ब्लाउज़ पीस है जो कि ब्रोकेट का है, साड़ी के साथ आया हुआ है और इसमें दोनों ही साइड में बॉर्डर्स इस तरह की बनी हुई है, सेम बॉर्डर है और इसका जो डिज़ाइन है वो एक ही साइड बना हुआ है, तो उसी के अकॉर्डिंग हमें इसकी कटिंग करनी होगी। तो कैसे मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ और किस तरह इसका नेक तैयार करने वाली हूँ, उसके लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आएगी तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये लाइनिंग वाला फैब्रिक है, मैंने इसे डबल फोल्ड कर लिया है और अब मैं इसे एक साइड से फैब्रिक को सीधा कर लूँगी। और इसके बाद में देखिए फुल लेंथ यहाँ पर है साढ़े चौदह इंच, तो उसमें वन इंच हम प्लस करेंगे तो हो जाएगा साढ़े पंद्रह इंच। उस पर मैं मार्क कर रही हूँ। आपकी फुल लेंथ जितनी भी तैयार है उसमें वन इंच प्लस करके आप एक निशान बना लीजिए और फिर स्केल से लाइन हम सीधी कर लेंगे। अब हम लेंगे शोल्डर, तो शोल्डर यहाँ पर मैं ले रही हूँ साढ़े पाँच इंच, क्योंकि यहाँ पर नेक में रखने वाली हूँ दस इंच, इसीलिए हमने शोल्डर कम किए हैं। और जो आर्म होल है उसमें वन इंच प्लस करके मैं लगा लूँगी निशान, यानी कि साढ़े छः इंच पर मैं निशान लगा लूँगी। और यहाँ से भी एक सीधी लाइन इस तरह से मैं खींच लूँगी। यहाँ पर चेस्ट हमारा है थर्टी एट इंच, तो उसका चौथा भाग हम करेंगे तो आ जाएगा साढ़े नौ इंच। आपका जितना भी चेस्ट है उसका चौथा भाग ले लीजिएगा और उसके बाद में दो इंच मार्जिन का लेंगे हम। तो इस तरह से मार्किंग कर ली है। बत्तीस इंच कमर है, यानी कि थर्टी टू इंच कमर है, उसका चौथा भाग लेंगे तो आठ इंच पर एक निशान लगाएंगे। बैक पार्ट है तो इसमें डार्ट लगते हैं, तो यहाँ पर वन इंच हम डार्ट का लगाएंगे और दो इंच फिर मार्जिन का ले लेंगे और उसके बाद में स्केल से हम इन निशानों को मिला लेंगे। अब इसके बाद में देखिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ नेक विड्थ, जो कि ढाई इंच में रखने वाली हूँ और यहाँ पर हाफ इंच मैं शोल्डर डाउन करूँगी। अब इसके बाद में यहाँ से मैं इस लाइन को खींच लूँगी। अब यहाँ से हमें लेना है बैक आर्म होल, तो बैक आर्म होल का निशान हम डेढ़ इंच पर लगाएंगे यहाँ पर। और अब देखिए यहाँ पर जो ये आर्म होल की लेंथ है, यहाँ से मैं इसका सेंटर लूँगी और सेंटर पर निशान लगाने के बाद में इन निशानों को मिलाते हुए मैं यहाँ पर आर्म होल का शेप बना लूँगी। तो जो सेंटर में मार्क किया है हमने निशान, उससे थोड़ा सा बाहर की ओर लेते हुए हमें इस तरह से आर्म होल का शेप बना लेना है। अब इसके बाद में देखिए मैं यहाँ पर नेक की लेंथ रखने वाली हूँ दस इंच, तो यहाँ पर दस इंच पर एक निशान मैं बनाऊंगी और नीचे से चौड़ाई में रखने वाली हूँ तीन इंच। और इसके बाद में यहाँ से सीधी एक लाइन ऊपर बनाते हुए मैं एक बॉक्स तैयार कर लूँगी। अब हम हाफ इंच का निशान यहाँ कमर के साइड लगाएंगे। हाफ इंच का निशान लगा के और यहाँ से हमें इसे डार्ट से मिलाना है, तो डार्ट हम लगाएंगे यहाँ पर साढ़े चार इंच पर और इसकी लंबाई भी मैं साढ़े चार इंच ही रखूँगी और हाफ हाफ इंच का डार्ट रहेगा दोनों ही साइड में। तो यहाँ पर हाफ इंच लाइन के इस तरफ और हाफ इंच उस तरफ लेते हुए हम यहाँ पर इस तरह से इसे मिला लेंगे। और फिर यहाँ पर जो हमने हाफ इंच पर निशान लगाया उसे हम डार्ट के कॉर्नर पे मिला लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारी पूरी मार्किंग हो चुकी है। अब मैं इसकी कटिंग कर रही हूँ। कटिंग करने के बाद में मैं इसका मेन फैब्रिक जो है वो भी कट कर लूँगी और डिज़ाइन का आपको ध्यान रखना है, अपवर्ड डायरेक्शन में होनी चाहिए। अब यहाँ पर मैंने एक पेपर पेस्टिंग ले लिया जो कि डबल है, फोल्डिंग वाला साइड मेरे साइड है और इसकी लंबाई मैंने ली है तेरह इंच। यहाँ पर ढाई इंच पर एक निशान मैं बना रही हूँ और नेक की लेंथ हम रख रहे हैं दस इंच। नीचे से चौड़ाई मैं यहाँ पर तीन इंच पर निशान लगा लूँगी और ऊपर इसे मिला के एक बॉक्स तैयार कर लूँगी, जैसा कि हमने बैक पार्ट में निशान लगाया था। अब इसके बाद में हमें यहाँ से इस तरह से शेप लगाना है, जैसे मैं बता रही हूँ इसी तरीके से। शेप बनाने के बाद में यहाँ पर देखिए ये शेप बन चुका है और अच्छे से शेप बना लीजिएगा, थोड़ा कुछ पान पत्ते टाइप का है। और इसके बाद में देखिए इसके बगल से तकरीबन एक इंच की दूरी से हम यहाँ पर एक और सेम निशान बनाएंगे इसी के बराबरी से इस तरीके से, और इसके बाद में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो ये कट मैं कर रही हूँ इस नेक को। और जो बॉर्डर्स हमारे ब्लाउज़ के पीस में दी हुई थी उसमें दो साइड बॉर्डर थी, तो एक साइड की बॉर्डर तो मैं स्लीव्स में यूज़ करने वाली हूँ और एक साइड की बॉर्डर से मैं ये डिज़ाइन बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर ये बॉर्डर्स मैंने जो है कट कर ली है एक साइड की और इसे डबल थी तो मैंने इसे बीच से कट कर लिया है और अब मैं इसे बीच से स्टिच कर लूँगी। तो यहाँ पर मैंने एक बॉर्डर को ही बीच से कट किया है और दोनों को स्टिच कर लिया है। स्टिच करने के बाद में पेपर पेस्टिंग को उसके ऊपर रखना है और उसे प्रेस की हेल्प से चिपका लेना है। अब यहाँ पर हम कट्स लगाएंगे और कट्स लगाने के बाद में हमें यहाँ आप चाहे स्टिच कर लीजिए, पहले मैंने उसे प्रेस से देखिए अच्छे से फोल्ड कर लिया है। अब इसके बाद में मैं यहाँ पर स्टिच कर लूँगी, बिल्कुल किनारे से हम स्टिच कर लेंगे। और स्टिच करने के बाद में हम इसे पहले जो लाइनिंग वाला फैब्रिक है उसके ऊपर लगाएंगे। तो यहाँ पर ये मेन फैब्रिक है और मेन फैब्रिक को हमें रखना है उल्टा, उसके ऊपर यहाँ पर हम रखेंगे लाइनिंग वाला फैब्रिक। और लाइनिंग वाले फैब्रिक की पहले आप सेंटर में मार्किंग कर लीजिए, आप चाहे चौक से कर सकते हैं या फिर थोड़ा अगर आप प्रेस कर लेंगे तो उससे भी वो क्रीज बन जाएगी, बहुत आसानी से आपको सेंटर मिल जाएगा। अब उसके बाद में देखिए यहाँ पर मैं नॉच लगा रही हूँ जहाँ पर कि नेक विड्थ है हमारी। और इसके बाद में मैं इसे ओपन करूँगी। इसे ओपन करने के बाद में देखिए इसके ऊपर रखना है हमें जो हमने नेक तैयार किया था, नेक डिज़ाइन वो, और इसे हमें पहले सीधा कर लेना है, पूरा बराबर कर लेंगे हम इसे। और उसके बाद में इसके ऊपर हम पिन से सिक्योर कर लेंगे। सिर्फ लाइनिंग वाले फैब्रिक पर हमें इसे पिन से सिक्योर करना है, यानी कि इसे सिर्फ लाइनिंग वाले फैब्रिक पर ही हम लगाएंगे। अच्छे से सेंटर का ध्यान रखिएगा ज़रूर। और इस तरीके से जो उसका कॉर्नर है वो बिल्कुल सेंटर पे आना चाहिए।
इसके बाद में देखिए ये जो मेन फैब्रिक है ये मैंने उल्टा रखा हुआ है, सीधा वाला साइड नीचे है और उसके ऊपर मैं रखूँगी ये लाइनिंग वाला फैब्रिक। और अब हम इस लाइनिंग वाले फैब्रिक और मेन फैब्रिक को भी साइड से पिन से सिक्योर कर लेंगे ताकि हम जब नेक को स्टिच करें तो ये फैब्रिक इधर उधर ना हो। अब जो हमारी पेपर पेस्टिंग है उसके बिल्कुल किनारे से हमें स्टिच करते हुए जाना है और इस पूरे नेक को हमें हमारे दोनों फैब्रिक के साथ में स्टिच कर लेना है। कॉर्नर पे अच्छे से आपको ध्यान रखना है कि कॉर्नर जो है आपका अच्छे से बने और इस तरीके से हमारा पूरा जो है ये नेक हमने किनारे से स्टिच कर लिया है। अब उसे कट कर लेंगे थोड़ा थोड़ा फैब्रिक छोड़ते हुए और जो फैब्रिक हमने छोड़ा है उसमें हम छोटे छोटे से कट्स लगाएंगे और कट्स लगाने के बाद में हम इस पट्टी को जो हमने नेक की डिज़ाइन जो तैयार की है पेपर पेस्टिंग वाली, उसे हमें सिर्फ उसे पलटना है, लाइनिंग वाले फैब्रिक को नहीं पलटना है। तो ये हमारा जो नेक है ये सामने के साइड में यानी सीधे साइड बन जाएगा। आप चाहे तो इसमें प्रेस सिलाई भी कर सकते हैं। अब ये देखिए मेरा जो नेक है ये रेडी हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं लगाने वाली हूँ लेस। तो ये मैंने लेस ले ली है और इस तरीके से यहाँ पर मैं इसमें ये लेस लगा लूँगी। तो मैं पहले यहाँ पर हाफ नेक में इस लेस को लगाने वाली हूँ। तो जैसे यहाँ पर देखिए यहाँ कॉर्नर पे मैं आऊँगी, वहाँ पर मैं इसे कट कर लूँगी और कट करने के बाद में मैं उसे फोल्ड करके स्टिच कर लूँगी और फिर उसके बाद में मैं बाकी के हाफ नेक में उस लेस को लगाऊंगी ताकि जो लेस की डिज़ाइन है मेरे एक ही साइड के डायरेक्शन में लगे, उससे उसका लुक ज़्यादा अच्छा आएगा। अगर आप कोई सिंपल लेस यूज़ कर रहे हैं तो आप नॉर्मली पूरे लेस में जिस तरह से लेस लगाते हैं वैसे भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा हाफ नेक जो है कंप्लीट हो चुका है। अब मैं सेकंड हाफ जो है मेरा नेक उसे मैं कंप्लीट कर रही हूँ और इसे भी देखिए मैं यहाँ तक लाने के बाद कट करूँगी थोड़ा एक्स्ट्रा लेस लेकर के और फिर उसे फोल्ड करके मैं यहाँ पर स्टिच कर लूँगी। अब ये मेरा हो चुका है। अब मैं इसके बाद इस लेस को इस डिज़ाइन के किनारे से भी लगा लूँगी क्योंकि अभी मैंने कोई टॉप स्टिच नहीं लगाई है तो इसी के साथ टॉप स्टिच भी लग जाएगी। तो इस तरीके से इसे भी मैं सेम तरीके से पहले हाफ नेक पर लगाऊंगी, उसके बाद ही मैं सेकेंड हाफ पे कंप्लीट करूंगी। फिर सेंटर पर आने पे देखिए मैं लेस को कट करूंगी और फिर उसे फोल्ड करके हम यहाँ पर स्टिच कर लेंगे और फिर दूसरे साइड भी लगा लेंगे। तो यहाँ पर दूसरे साइड भी मैंने लेस लगा ली है और आप देख सकते हैं कितना आसान है ये नेक डिज़ाइन बनाना और बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। लेस लगाने से इसका लुक और भी अच्छा लग रहा है। अब इसके बाद में देखिए लाइनिंग वाले फैब्रिक और मेन फैब्रिक को मैं सभी साइड से स्टिच कर लूँगी और स्टिच करने के बाद में जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है हमारा मेन फैब्रिक मैं उसे कट कर लूँगी। कट करने के बाद में देखिए जो मैंने डार्ट का निशान लगाया था यहाँ से साढ़े चार इंच पर और साढ़े चार इंच लंबा, ऐसे दो डार्ट हमें बनाने होते हैं। तो दोनों डार्ट का निशान लगाने के बाद में मैं स्टिच कर लूँगी और इसके बाद में मैं एक पट्टी ले रही हूँ लाइनिंग वाले फैब्रिक की और इसे मैं कमर के साइड लगाने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैं उसे स्टिच कर रही हूँ पलट कर, फिर मैं इस पर प्रेस स्टिच करूँगी। उसके बाद मैं इसे पीछे फोल्ड करके यहाँ पर फोल्ड करने के बाद तुरपाई कर लूँगी। अब मैं फिर से लेस ले रही हूँ और बिल्कुल किनारे से मैं इसे स्टिच करूँगी कमर के साइड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा ये जो नेक है इस तरीके से बन के तैयार है। बहुत ही ईजी है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। कैसा लगा है कमेंट ज़रूर कीजिएगा। पसंद आया है तो लाइक कीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.